सरकारी जमीन पर पट्टे काटने के 12 साल पुराने मामले में बूंदी जुले के 99 नगरपालिका की ततकालीन चेयर्मेन रुकमणी नागर ने शुकरवार को कोट में सरेंडर कर दिया ACB कूटा DSP अनीस एहमत ने बताया कि वर्ष 2012 में 99 अगर पालिका में खातेदारी जमीन के साथ साथ सिवाय चक जमीन पर पट्टे काटने का मामला ACB ने दर्श कर रहा था और मामले में ततकालीन पालिका चेर्मेन रुक्मणी नागर आरोपी थी रुक्मणी नागर ने हाई कोट में अग्रीन जमानत अरजी लगा रखी थी आई कोट ने आरोपी कोट में सरेंडर होने के निर्देश दिये थे जिसके बाद रुकमनी नागर ने आज कोट में सरेंडर किया है रुकमनी नागर को जाच के बाद कोट में पेश किया किया वही कोट ने 18 जुलाई तक जेसी भेजने के आदेश दिये थे वह इस मामले में नेनवा के ततकालीन पटवारी महावीर पसाश शर्मार अगरपालिका नेनवा के ततकालीन कनिष्ट लिपिक वर कारेवाहक अधिशासी अधिकारी भवर लाल चौधरी वर कानूनों को छोटो लाल बर्मा पहले ही गिरफतार हो चुके हैं 93 आरोपी अभी फरार है